इंदौर की तेज़वाजी नगर पुलिस ने एक पिड़त महिला की शिकायत पर एक कोचिंग इंसिट्यूट के शिक्षक पर दुशकर्म का मामला दर्च किया है शिक्षक ने पिड़ता को शादी का लालच दे कर अपने फ्लैट पर ले जाकर दुशकर्म किया था दरसल इंदौर शहर में दुशकर्म की घटना रुकने का नाम नहीं ले रही है वहीं गुरुबार को एक पिड़ता ने तेज़वाजी नगर पुलस को शिकायत की थी कि 2018 में कोचिंग क्लास वो जाती थी तब ही प्रती श्रिवास्तव से दोस्ती हो गई थी जिसके बाद कोचिंग इंसिट्यूट संचालक प्रती श्रिवास्तव ने शादी का जहासा दे कर पिड़ता को अपने फ्लैट पर ले जाकर कई बार दुशकर्म किया था जहां कोचिंग इंसिट्यूट संचालक की 8 दिसंबर को शादी होने वाली थी तभी पेड़त ने शादी के कार्ट पर उसका नाम ना होते हुए दूसरी लड़की का नाम देखा तो तुरांत तेज़ाजी नगर पुलिस को शुकायत दर्च करवाई थी बहराल कोचिंग इंस्टिट्यूट संच्वालक प्रतीश रिवास्तव ने शादी तो कर ली है पुलिस ने प्रतीश रिवास्तव के खिलाफ दुशकर्म का मामला दर्च कर तलाश शिरू कर दी है सर तेज़ाजी नगर ठाने पर एक पीडिता आई थी जिसने कहा है कि उसके साथ इंदोर के कोचिंग इंस्टिट्यूट के शिक्षक ने गलत काम किया है उसमें जब शादीन की आड दिसमुर को होने वाली थी तो उसमें किसी और लड़की का नाम परिवाद्य करके उसमें इम्यूटेशन काड में चपवाया था तो इस पर पीडिता को सब्दा आप परती थी कि यह कॉल एक तो तो कपिल श्रिवस्तर नाम का शिक्षक है उसने इस ने शादी का जहांसा दिया था और उसमें परिदा से शादी ना करकर किसी अंडिय लड़की से शादी कियी सर किस तरह से जांपेशाल हो थी प्रिडिकात्ता की पिडिटा का यह कहना है कि पढ़ने जाती थी ओज़ अधर अटाराम चीशी की तियारी कंदे नो और आई झाल झाल